जय श्री राधाकृष्ण भगवान जी की, जय श्री लक्ष्मी नारायण भगवान जी की, जय कार्तिक मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। कार्तिक मास का पावन समय चल रहा है और इस कार्तिक मास में जितना भी हम भगवान की भक्ति करते हैं, जितना भी हम भगवान के मंगलमय नामों का जाप करते हैं और कार्तिक मास में प्रातः स्नान के नियम का पालन करते हैं तथा भगवान की कथा सुनते हैं, इन सब का हमें अनंत गुना पुण्य फल मिल जाता है। तो अब तक आप कार्तिक मास महात्म्य के अध्याय एक से लेकर अध्याय नौ तक की कथा को आप हमारे चैनल पर सुन चुके हैं। तो आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं कार्तिक मास महात्म्य के दसवें अध्याय की परम पावन कथा कि जिस कथा को सुनकर श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की अनंत कृपा मिलती है। तो पिछले अध्याय की कथा में आपने सुना था कि समुद्र पुत्र जलंधर का विवाह कालनेमी की पुत्री वृंदा के साथ हुआ है। उसके पश्चात सब सुख से रहने लगे हैं। अब उससे आगे की कथा। देवऋषि नारद जी राजा पृथु से कहने लगे हैं कि हे राजन, एक बार वृंदा का पति वह वीर तथा उदार बुद्धि वाला समुद्र पुत्र जलंधर अपनी पत्नी वृंदा और समस्त असुरों के साथ बैठा था। उसी समय असुरों के गुरु महाराज शुक्राचार्य जी दसों दिशाओं को प्रकाशित करते हुए वहां पर आए हैं। सब असुरों ने जलंधर सहित शुक्राचार्य जी को प्रणाम किया है। जो राक्षस पहले देवताओं के डर से पाताल में चले गए थे, वे भी अब जलंधर की नगरी में आकर रहने लगे हैं। उस भरी सभा में राहु के कटे हुए सिर को देखकर दैत्यराज समुद्र पुत्र जलंधर ने शुक्राचार्य जी से यह पूछा है कि हे गुरुदेव, राहु के सिर को किसने काटा है? उस संपूर्ण वृतांत को मुझे ठीक ठीक बताइए। शुक्राचार्य जी कहने लगे कि हे जलंधर, हे असुरों के सहायक, तुम सुनो, मैं सारा वृतांत तुमसे यथार्थ रूप से कह रहा हूँ। तब दैत्यों के गुरु शुक्राचार्य जी ने सारी कथा विस्तार से कहकर जलंधर को बताया है कि किस कारण से दैत्यों की हार हुई है और किस तरह से समुद्र मंथन करके चौदह रत्न देवताओं ने प्राप्त कर लिए हैं। शुक्राचार्य जी कहने लगे हैं कि दैत्य शत्रु देवताओं ने समुद्र मंथन से उत्पन्न हुए रत्न स्वयं हरण कर लिए और यत्न पूर्वक छल से अमृत ग्रहण कर लिया तथा उसका पान भी कर लिया। तदनंतर अमृत पान से बलशाली हुए इंद्र सहित उन देवताओं ने भगवान विष्णु की सहायता से असुरों को पराजित कर दिया है। इंद्र के सर्वदा पक्षपाती उन श्री हरि विष्णु भगवान जी ने देवताओं की सभा में अमृत पीते हुए राहु का सिर काट दिया था। यह बात सुनकर आज जलंधर को अति क्रोध हुआ है।
राहु के कटे हुए सिर को देखकर और अपने पिता समुद्र का मंथन सुनकर आज बड़े क्रोध के आवेश में जलंधर ने अपने घस्मर नामक दूत को बुलाया है और एक संदेश देकर देवराज इंद्र के पास भेज दिया है। उस घस्मर नाम के दूत ने देवराज इंद्र की सभा में जाकर कहा कि हे देवराज इंद्र, समुद्र पुत्र जलंधर सभी दैत्यों के अधिपति और महाप्रतापी हैं तथा शुक्राचार्य जी उनके सहायक हैं। मैं उसी वीर का घस्मर नामक दूत हूँ। अपने स्वामी का संदेश मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। मेरे स्वामी ने जो कुछ आपके प्रति कहा है उसे आप सुनिए। जलंधर ने कहा है, हे इंद्र, तुमने किस कारण से पर्वत के द्वारा मेरे पिता समुद्र का मंथन किया और मेरे पिता के सारे रत्नों का अपहरण किया? तुमने यह उचित नहीं किया। उन रत्नों को अभी शीघ्र लौटा दो और विचार करके सब देवताओं सहित मेरी शरण में आ जाओ, अन्यथा हे सुराधम, तुम्हारे समक्ष बहुत बड़ा भय उपस्थित होने वाला है और तुम्हारा राज्य नष्ट भ्रष्ट हो जाएगा। मैं यह सत्य बात कह रहा हूँ। आज दूत के इन वचनों को सुनकर देवराज इंद्र उस दूत से कहने लगे हैं कि मेरे भय से भागे हुए पर्वतों को तथा अन्य मेरे दानव शत्रुओं को पूर्व काल में उस समुद्र ने शरण दी थी, इसलिए मैंने उसके सारे रत्नों का अपहरण कर लिया है। मेरा द्रोही सुख से नहीं रह सकता है। मैं यह सत्य कह रहा हूँ। पहले भी इसी सागर के शंख नामक मूर्ख पुत्र ने मुझसे विरोध किया था, इसलिए साधुओं ने उसे अपने साथ नहीं रखा। वह साधुओं का हिंसक और बड़ा पापी था। वह समुद्र में छिपा रहता था, अतः मेरे प्रभु ने उसका वध कर दिया था। अतः हे दूत, तुम शीघ्र जाओ और अपने स्वामी जलंधर से समुद्र मंथन के समस्त कारण का ठीक ठीक वर्णन करो। यह बात सुनकर आज दूत क्रोध के मारे कांपता हुआ वापिस अपने स्वामी जलंधर के पास आया है। जब दूत ने यह सब समाचार सुनाया तो जलंधर को अति क्रोध हुआ है और क्रोध में भरकर उसने देवताओं के साथ युद्ध करने का विचार किया है। जलंधर की आज्ञा पाते ही सभी दिशाओं से तथा पाताल से करोड़ों करोड़ों दैत्य आकर उपस्थित हो गए। तत्पश्चात वह महावीर तथा प्रतापशाली समुद्र पुत्र जलंधर शुंभ निशुंभ आदि करोड़ों सेनापतियों के साथ देवताओं पर विजय प्राप्त करने के लिए निकल पड़ा। इस प्रकार अपनी संपूर्ण सेनाओं को साथ लेकर वह जलंधर शीघ्र ही स्वर्ग में पहुंच गया। उसने शंख बजाया तथा सभी वीर चारों ओर गरजने लगे हैं। इंद्रलोक पहुंचकर उस दैत्य ने संपूर्ण सेना के साथ सिंहनाद करते हुए नंदनवन में डेरा डाल दिया। नगर को चारों ओर से घेर कर स्थित उसकी बड़ी सेना को देखकर सब देवता आज कवच धारण करके युद्ध करने के लिए अमरावतीपुरी से निकल पड़े हैं। इसके बाद देवताओं और दैत्यों की सेनाओं के बीच में मूसल, परिघ, बाण, गदा, परशु और अन्य शक्तियों से युद्ध होने लगा। वे एक दूसरे की ओर दौड़ने लगे और एक दूसरे पर प्रहार करने लगे। थोड़ी ही देर में दोनों सेनाएं रुधिर से लथपथ हो गई। हाथी, घोड़े, रथ तथा पैदल सेनाओं के गिरने तथा गिराने से सारी रणभूमि संध्याकालीन बादलों के समान प्रतीत होने लगी। शुक्राचार्य अमृत संजीवनी विद्या के द्वारा अभिमंत्रित जल बिंदुओं से युद्ध में मरे हुए दैत्यों को जीवित करने लगे। और दूसरी ओर देवगुरु बृहस्पति जी भी द्रोण पर्वत से बारंबार दिव्य औषधियों को लाकर उनके द्वारा युद्ध में मारे गए देवताओं को पुनर्जीवित करने लगे। तब जलंधर ने देवताओं को पुनर्जीवित होते हुए देखकर क्रोध में भरकर अपने गुरु शुक्राचार्य जी से यह वचन कहा है। जलंधर कहने लगा है कि हे गुरुदेव, मेरे द्वारा युद्ध में मारे गए देवता कैसे फिर जीवित हो रहे हैं? मैंने तो सुन रखा है कि संजीवनी विद्या आपके अतिरिक्त और किसी के पास है ही नहीं, तब क्या कारण है कि सब देवता पुनः जीवित हो रहे हैं? जलंधर दैत्य के इन वचनों को सुनकर आज शुक्राचार्य जी कहने लगे हैं कि देवताओं के गुरु बृहस्पति जी द्रोण पर्वत से औषधियों को लाकर देवताओं को पुनः जीवित कर रहे हैं। मेरी बात सत्य मानो। हे पुत्र, यदि तुम विजय चाहते हो तो मेरी हितकारी बात सुनो। तुम शीघ्र ही उस द्रोण पर्वत को अपनी भुजाओं से उखाड़कर समुद्र में डाल दो। अपने गुरु शुक्राचार्य जी के इन वचनों को सुनकर वह जलंधर दैत्य शीघ्र ही वहां पहुंचा जहां पर वह पर्वतराज द्रोण था। उसने वेग पूर्वक अपनी भुजाओं के बल से उस द्रोण पर्वत को लेकर शीघ्र ही समुद्र में डाल दिया। जलंधर दैत्य भगवान शिव के अंश से उत्पन्न हुआ था, इसलिए उसमें असीम शक्ति थी। इसके बाद वह जलंधर विशाल सेना लेकर पुनः युद्ध स्थल में लौट आया और अनेक प्रकार के शस्त्रों से देवताओं का संहार करने लगा। तब देवताओं को मरा हुआ देखकर देव पूजित देवगुरु बृहस्पति जी द्रोण पर्वत पर गए हैं, परंतु उन्होंने उस पर्वतराज को वहां पर नहीं देखा। दैत्यों के द्वारा पर्वत को अपहृत जानकर देवगुरु बृहस्पति जी आज भय से विह्वल हो उठे हैं और आकर के व्याकुल चित्त से सब देवताओं से वे कहने लगे हैं। देवगुरु बृहस्पति जी आज कहने लगे हैं कि हे देवताओं, तुम लोग भाग जाओ, महापर्वत द्रोण अब नहीं है, निश्चय ही समुद्र पुत्र जलंधर ने उसे ध्वस्त कर दिया है। सभी देवताओं का मर्दन करने वाला यह महादैत्य जलंधर जीता नहीं जा सकता है, क्योंकि यह भगवान शिव के अंश से उत्पन्न है। हे देवताओं, यह जिस प्रकार उत्पन्न हुआ है तथा जैसा इसका प्रभाव है उसे मैं जानता हूँ। भगवान शिव जी का अपमान करने वाले इंद्र की संपूर्ण चेष्टा को आप लोग स्मरण कीजिए। इससे आगे की कथा का वर्णन करते हुए आज देवऋषि नारद जी राजा पृथु से कहने लगे हैं कि हे राजन, देवताओं के आचार्य देवगुरु बृहस्पति जी के द्वारा कहे गए उस वचन को सुनकर सब देवता भय से व्याकुल हुए हैं और उन देवताओं ने विजय की आशा त्याग दी। और उस समय दैत्यराज जलंधर के द्वारा चारों ओर से मारे जाते हुए देवराज इंद्र सहित सभी देवता धैर्य त्याग कर दसों दिशाओं में भाग गए हैं। उस समय सब देवताओं को भागता हुआ देखकर सागर पुत्र दैत्यराज जलंधर शंख, भेरी तथा जयध्वनि के साथ अमरावतीपुरी में प्रवेश कर गया। तब उस दैत्य के नगरी में प्रविष्ट होने पर देवराज इंद्र आदि देवता उस दैत्य से पीड़ित होकर सुमेरु पर्वत की गुफा में जाकर छिप गए हैं। इस प्रकार देवताओं को जीतकर जलंधर वहां राज्य करने लगा। उसने शुंभ निशुंभ असुरों को पृथक पृथक स्थान पर नियत कर दिया और स्वयं सुमेरु पर्वत की ओर चल दिया है। तो इस प्रकार देवऋषि नारद जी ने राजा पृथु को कार्तिक मास महात्म्य के दसवें अध्याय की इस कथा को सुनाया है, जिसे आपने सुना है। तो Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। कृपया आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि भगवान की अनेकों कथाओं को आप सुन सकें। आप सबका फिर से धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की, जय कार्तिक मास महात्म्य की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।